तो गाइस इस वीडियो में हम लोग करेंगे एमपी पुलिस का जो आज एग्ज़ाम हुआ है 8 जनवरी को, पहली शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का, तो दोनों के क्वेश्चंस करेंगे जो कि आज पूछे गए हैं और जिनका कल एग्ज़ाम है उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र का जो लोक नृत्य है वो क्या है? तो कल के लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा लावड़ी। अगला क्वेश्चन आया था, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी जो है वो कौन सी है? तो ये हो जाएगा यमुना। अगला इसरो से संबंधित प्रश्न आया था एक क्वेश्चन। नेक्स्ट है, मराठी अकादमी जो है ये कहाँ है? तो मराठी अकादमी की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश के भोपाल ज़िले में है। एक क्वेश्चन आया था कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। एक क्वेश्चन था, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। और इससे जो रोग होता है इससे कारण क्या हो जाता है? मसूड़ों में सूजन आ जाती है। एक क्वेश्चन और आया था, मस्तिष्क का वजन वेट जो होता है वो कितना होता है? तो मस्तिष्क का वजन होता है 1400 ग्राम। एक क्वेश्चन था, विवेक सागर किस खेल से संबंधित हैं? तो विवेक सागर संबंधित हैं हॉकी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, तेली का मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो तेली का मंदिर मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में है। एक था कि चित्रगुप्त का मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो चित्रगुप्त का मंदिर मध्य प्रदेश के खजुराहो ज़िले में है। एक था कि चूलिया जलप्रपात मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो चूलिया जलप्रपात मध्य प्रदेश के चंबल ज़िले में है। एक था मध्य प्रदेश एमपी खनिज निगम की स्थापना कब की गई? तो मध्य प्रदेश खनिज निगम की स्थापना की गई थी 1962 में। उर्दू अकादमी मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो उर्दू अकादमी मध्य प्रदेश के भोपाल में। कहाँ है? भोपाल। एक क्वेश्चन था कि अजंता की गुफाओं से संबंधित क्वेश्चन आया था, एक्सरे की खोज किसने की? तो एक्स एक्सरे की खोज जो की है वो की है रॉन्टजन ने। एक क्वेश्चन था, चचाई जलप्रपात कहाँ है? तो चचाई जलप्रपात है रीवा में। कहाँ है? मध्य प्रदेश के रीवा में।
एक क्वेश्चन था, कान्हा किसली नेशनल पार्क कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के बालाघाट। एक क्वेश्चन आया था, बरमान मेला कहाँ लगता है? तो बरमान मेला लगता है मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर में लगता है बरमान मेला। और एक क्वेश्चन आया था, मध्य प्रदेश का पहला रेप्टाइल पार्क जो है वो कहाँ है? तो ये हो जाएगा पन्ना। क्या हो जाएगा? पन्ना। और गोटमार का मेला कहाँ लगता है? तो गोटमार का मेला लगता है छिंदवाड़ा में। एक क्वेश्चन था, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की अल्टमैन ने 1886 में, मतलब 1886 में की थी। एक क्वेश्चन था, चौसा का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो चौसा का युद्ध लड़ा गया था शेरशाह व हुमायूं के बीच। कॉमनवेल्थ गेम से संबंधित क्वेश्चन आया था। एक क्वेश्चन था कि मालवा उत्सव जो है ये कहाँ मनाया जाता है? तो मालवा उत्सव मनाया जाता है मध्य प्रदेश के इंदौर में। जागेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है? तो जागेश्वरी देवी का मेला लगता है चंदेरी में। कहाँ लगता है? चंदेरी। एक क्वेश्चन था कि मोती मस्जिद कहाँ है? तो मोती मस्जिद मध्य प्रदेश के भोपाल ज़िले में है। एक क्वेश्चन था कि अंतिम मौर्य शासक का क्या नाम था? अंतिम मौर्य शासक कौन था? तो ये था बृहद्रथ। एक और क्वेश्चन आया था, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला जो है वो कौन है? तो वो हैं वेलेंटीना टेरेस्कोव कोवा। एक क्वेश्चन आया था गाइस, भूख एवं प्यास का केंद्र क्या है? तो भूख एवं प्यास का केंद्र है हाइपोथैलेमस। एक क्वेश्चन आया था, सास बहू मंदिर कहाँ है? तो सास बहू मंदिर है मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में। और एक क्वेश्चन था, भोपाल गैस त्रासदी की जो घटना है ये कब घटित हुई थी? तो भोपाल गैस त्रासदी की घटना घटित हुई थी नाइनटीन एट्टी फोर, उन्नीस सौ चौरासी में घटित हुई थी। और इसमें जो रिसाव हुआ था गैस का उसका नाम था मेथिल आइसोसाइनेट। एक क्वेश्चन था, तानसेन की समाधि जो है ये कहाँ है?
तो तानसेन की समाधि है मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में। एक क्वेश्चन था, लहसुन में किसकी गंध आती है? तो लहसुन में सल्फर की गंध आती है। इसका जो सिंबल होता है वो एस होता है। इसका परमाणु क्रमांक मतलब एटॉमिक नंबर सोलह होता है। अगला है, चलने व फिरने में किस पेशी का योगदान है? चलने व फिरने में कंकाली पेशी का योगदान है। अगला, सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सेब में मैलिक एसिड या मैलिक अम्ल पाया जाता है। एक क्वेश्चन था, भूकंप को किससे मापा जाता है? तो देखिए ये सिस्मोग्राफ से मापा जाता है और कौन से स्केल पर होता है? रिएक्टर स्केल पैमाने पर मापा जाता है। एक आया था क्वेश्चन, लाल बाग पैलेस मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो लाल बाग पैलेस मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में है। दो आईपीएल 2008 कौन जीता था? तो देखिए पहला जो सीजन था आईपीएल का ये हुआ था 2008 में, और पहले सीजन में राजस्थान रॉयल्स जीता था। और अगर पूछा जाए 2021 में किसने जीता है तो ये जीता है चेन्नई सुपर किंग। अगला क्वेश्चन आया था, प्लासी का युद्ध जो है ये कब हुआ? प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। एक क्वेश्चन था, स्लेट का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो ये होता है मध्य प्रदेश के मंदसौर में। गाइस अगला क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आया था, ध्वनि को किसमें मापा जाता है? तो ध्वनि को डेसिबल में मापा जाता है। किसमें मापा जाता है? डेसिबल। एक क्वेश्चन था, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन डी का केमिकल नेम है कैल्सीफेरॉल। और विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग होता है। और इससे क्या होता है, देखिए हड्डियां जो होती हैं वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, और ये पाया जाता है सूर्य के प्रकाश में। सूर्य के प्रकाश में विटामिन डी पाया जाता है। त्रिपुरा भारत का पूर्ण राज्य कब बना? तो त्रिपुरा जो है भारत का पूर्ण राज्य 1972, 1972 में बना। एक क्वेश्चन था कि एमपी का सबसे बड़ा अभयारण्य का क्या नाम है? तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभयारण्य है नोरादेही। एक क्वेश्चन था, बेकिंग सोडा का क्या नाम है? तो ये है केमिकल नेम क्या है? Sodium bicarbonate. तो N A H C O three इसका केमिकल फार्मूला होता है।
एक क्वेश्चन था, रॉकेट जो है किस संरक्षण पर कार्य करता है? तो रॉकेट जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। एक क्वेश्चन आया था कि नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में कितनी दूरी तक भाला फेंका? तो सत्तासी पॉइंट फाइव मीटर तक। एक क्वेश्चन गाइस आया था, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो संविधान दिवस मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। और पर्यावरण दिवस की थीम क्या है? तो ये है इकोसिस्टम रेस्टोरेशन। एक क्वेश्चन था कि तात्या टोपे की जो समाधि है ये कहाँ है? तो तात्या टोपे की समाधि है शिवपुरी में। एक क्वेश्चन था कि किडनी का जो वजन होता है वो कितना होता है? किडनी का वजन होता है 150 से 170 ग्राम के बीच। कोयले का सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है? तो ये होता है झारखंड। मदन महल कहाँ पर स्थित है? तो मदन महल मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले में स्थित है, जबलपुर। एक आया था दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो 1911 में बनी थी दिल्ली भारत की राजधानी। जय विलास पैलेस एमपी के किस ज़िले में है? तो ये हो जाएगा ग्वालियर। गोहर महल एमपी में कहाँ है? तो ये है भोपाल में। एक क्वेश्चन आया था कि विटामिन की खोज किसने की? तो विटामिन की खोज की थी फंक ने। एक क्वेश्चन था पेरिस जो है ये किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो ये है सीन नदी के किनारे। क्वेश्चन आया था एमपी का, मध्य प्रदेश का पूर्वी जिला जो है वो कौन सा है? वो हो जाएगा सिंगरौली। कोशिका के साइज या आकार को किस में मापा जाता है? तो माइक्रोन में मापा जाता है। जल को किसकी सहायता से साफ किया जाता है? तो ये हो जाएगा संवहन। और आज का लास्ट है, महिला दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? तो सरोजनी नायडू। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।